भांजे का बर्थडे है और इन्होंने बनवाया है हमसे केक। और ये इनकी बेटी
कितने साल की है? ये अभी इसका वन ईयर होने वाला है जनवरी में।
ओके अच्छा इसका भी बर्थडे आ रहा है। हाँ इसका तो कैसा केक बनेगा?
इसका बारबी डॉल बनाएँगे।
कार्टून वाला बारबी डॉल बनाएँगे। ओके चलिए।
ठीक है।
हाय एवरीवन मैं हूँ रूबी और आप सभी का Taramadhu ki Rasoi में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स आज मेरे चैनल की वजह से मुझे मिली एक प्यारी सी subscriber और उन्हीं के लिए आज मैं ये स्पेशल दो केजी का customised theme cake बना रही हूँ। पूरी डिटेल प्रोसेस आज आपको इस वीडियो में सीखने को मिलेगी कि ये क्या theme cake है और कैसे मैंने इसे बनाया। बहुत ही जानकारी आपको इस वीडियो से आज मिलने वाली है फ्रेंड्स। तो देखिए, केक जो था काफी बड़े साइज का है, तो उसके हिसाब का मेरे पास cakeboard नहीं था, तो मैंने क्या किया, एक दिन पहले ही दो कार्डबोर्ड को आपस में सेलोटेप की मदद से जोड़ लिया ताकि वो थोड़ा मोटा हो जाए और केक का वजन सह पाए। और फिर अच्छे से टेप से लगाने के बाद मैंने उसके ऊपर रैपिंग पेपर फेविकोल की मदद से इस तरीके से स्टिक कर दिया, जैसे कि हमारे नॉर्मली cakeboard होते हैं। और मैं ये रात को काम कर रही थी फ्रेंड्स, मेरे हस्बैंड घर पे ही थे, उन्होंने भी मेरी मदद की क्योंकि मेरे से अच्छे से ये लग नहीं पा रहा था। तो यहाँ पर देखिए मैंने बैक साइड में भी फेविकोल लगाया और ये जो दूसरी साइड है यहाँ पर भी लगा करके इसे अच्छे से सिक्योर कर लिया। तो हमारा कुछ बोर्ड इस तरीके का दिखने लगा। अभी एकदम प्लेन हो जाए, कहीं भी कोई सलवट ना रहे, तो मैंने इसे रात में अपने गद्दे के नीचे रख दिया सो that ये बिल्कुल सेट हो जाए। और नेक्स्ट मॉर्निंग मैंने स्टार्ट किया अपना काम। तो यहाँ पर दो केजी का केक है फ्रेंड्स, तो मैंने लिया दस इंच का ये अपना बर्तन। और अब इसके अंदर सबसे पहले हम अपने ऑडी के इको बेक का जो बेकिंग पेपर होता है उसको लगाएंगे ताकि हमारा केक आराम से डीमोल्ड हो जाए, कहीं से भी चिपके नहीं। और इसे काम करना भी काफी आसान होता है। फटाफट से आप इसे कट करके इसी के साइज का एक मार्क लगा करके कट कर सकते हैं। और सबसे खास बात फ्रेंड्स, इसमें ऑयल बटर कुछ भी लगाने की जरूरत नहीं होती और ये जो बेकिंग पेपर है वो रीयूजेबल भी है। तो ये हमारा सेट हो गया है, साइड में रख देते हैं और बनाते हैं केक का बैटर। तो फ्रेंड्स ये नॉर्मल वनीला फ्लेवर केक है वैसे, और ऊपर से थोड़ी सी चॉकलेट लगा करके इसकी डेकोरेशन करेंगे। तो अभी धीरे धीरे वीडियो में जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे मैं आपको बताती जाऊंगी। तो यहाँ पर मैं ट्रोपोलाइट का ये अपना प्रीमिक्स ले रही हूँ और दो केजी के हिसाब से मैं यहाँ पर अपने 250 ml वाले कप से लगभग छह कप प्रीमिक्स लूंगी। तो मेजरमेंट का ध्यान रखिएगा। तो मेरा एक पैकेट तो देखिए खत्म हो गया था, दूसरे पैकेट को खोला है। और छठवां वाला कप है ना वो फ्रेंड्स थोड़ा सा कम लेंगे क्योंकि क्रीम वगैरह चॉकलेट से जो वेट है वो वैसे ही बढ़ने वाला है। अब इसके अंदर छह टेबल स्पून ही हम ऑयल डाल देंगे। तो आप पिघला हुआ बटर भी यूज कर सकते हैं या कोई भी बिना खुशबू वाला ऑयल ही यूज कीजिएगा। और अब इसमें डालेंगे पानी और पानी से बनाएंगे इसका स्मूथ सा बैटर। तो लगभग तीन कप इसमें पानी फ्रेंड्स लग जाएगा अंदाजन, लेकिन आप धीरे धीरे ही डालिएगा ताकि आपका जो बैटर है वो परफेक्ट कंसिस्टेंसी में बने। अब फ्रेंड्स ये जो प्रीमिक्स था वो वनीला फ्लेवर का ही है, लेकिन फिर भी हम इसके अंदर थोड़ा सा फ्लेवर डालेंगे क्योंकि पानी वगैरह मिलने के बाद फ्लेवर थोड़ा कम लगता है। यहाँ पर मेरे पास बेकर्स विला का ये फ्लेवर है वनीला, तो पाँच से सात ड्रॉप डालने से भी ये काम कर देता है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है ये। और मैं साथ में ना दो ड्रॉप येलो जेल कलर की भी डाल रही हूँ, सो that sponge में भी हल्का सा एक कलर आ जाए। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब इस तैयार बैटर को हम अपने केक टिन में ट्रांसफर कर देंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हमारा स्पॉन्ज रेडी हो जाएगा और फिर इसी अकेले गोल स्पॉन्ज से ही हम अपना एक कस्टमाइज्ड स्पेशल theme cake बनाएंगे। बहुत ही शानदार सा मतलब आपको ये केक लगेगा, मेरी मतलब गारंटी है इसकी। तो चलिए अब केक को बेक करते हैं। बेक करने के लिए मैंने अपने 25 लीटर Agaro के ओटीजी को पहले से ही देखिए 180 डिग्री पर प्रीहीट कर लिया है। प्रीहीट करना फ्रेंड्स बहुत जरूरी होता है किसी भी चीज में जहां भी आप बेकिंग कर रहे हो। और केक को अंदर रख करके लगभग 40 से 45 मिनट्स में फ्रेंड्स 180 डिग्री पर ही हम इसे बेक करेंगे, क्योंकि केक काफी बड़ा है और मतलब इसको बेक करने में टाइम लगेगा। तो देखिए 40 मिनट, लगभग 40 से 45 मिनट के बीच में आपका केक बन जाएगा। 45 पूरा देंगे तो हल्का सा ब्राउन कलर ज्यादा आ जाएगा। और ये देखिए ऊपर से केक का सरफेस एकदम ड्राई है, कहीं कुछ चिपचिपाहट नहीं है। और अब इसे इस तरीके से बाहर निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स साइड्स में थोड़ा सा देखिए आप ब्राउन पार्ट है, बट कोई बात नहीं, इसे हम कट कर देंगे। और ये देखिए पीछे से भी आराम से बाहर आ गया है। चलिए अब इसका सबसे पहले ऊपर का ये डोम शेप जो है ना हल्का सा, उसको कट करेंगे। तो धीरे धीरे आप इसे चाकू से ट्रिम कर लीजिएगा। ये देखिए साइड्स में भी मुझे थोड़ा लग रहा है तो उसे भी हटा देती हूँ। और अब इस केक की ना फ्रेंड्स हाइट कुछ ज़्यादा नहीं है क्योंकि बर्तन काफ़ी बड़ा था, तो मैं केवल दो ही लेयर इसकी कट कर रही हूँ। तो थ्रेड या चाकू से आप इसको आराम से कट भी कर सकते हैं। ये देखिए अब फ्रेंड्स आज का हमारा जो theme cake है उसके लिए हमें इसको एक शेप में चेंज करना होगा। तो मैं ऑडी का ही इको बेक पेपर ले रही हूँ और हम ना फ्रेंड्स जितना बड़ा केक है उस हिसाब से ही इस बेकिंग पेपर को लेंगे। और यहाँ पर देखिए मैंने इसकी कुछ एक शेप कट कर ली है। और जिस जिसको समझ में आ गया है कि आज हम कौन सी थीम का केक बना रहे हैं वो लोग अभी तुरंत COMMENT में लिख करके बताइए कि ये कौन सी theme cake बन रही है। और यहाँ पर देखिए मैंने इस पेपर को केक के ऊपर जस्ट सेंटर में रखा है और चाकू की मदद से ना आप केक की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर देखिए जितने भी ब्राउन पार्ट्स हैं ना इसके वो कट हो जाएंगे और धीरे धीरे करके ना आपको कट करना है। चाकू को एकदम सीधा नोक से पकड़िएगा सो that एक ही बार में आपका काम हो जाए। ये देखिए तो चारों तरफ मैंने इसकी कटिंग कर ली है, ऊपर से भी कर ली है, नीचे से भी। और अब जो कटिंग पार्ट है ना इन पार्ट्स को हम अलग साइड में रख देंगे और अभी इनकी भी हमें जरूरत पड़ेगी, तो एक तरफ रख दीजिएगा। ये देखिए दोनों तरफ के पार्ट्स कट गए हैं और आगे और पीछे का भी हमने हटा लिया है। तो फ्रेंड्स केक स्पॉन्ज वगैरह रेडी हो गया है और अब मैं इसकी क्रीम व्हिप करूंगी। तो यहाँ पर मैं ट्रोपोलाइट की ये क्रीम ले रही हूँ और ये बंधी पैकेट है, तो इसको खोल रही हूँ। और ज़्यादा क्रीम व्हिप करनी होगी इसलिए अपने स्टैंड मिक्सर में व्हिप कर रही हूँ क्योंकि हैंड वाले से तो बहुत देर तक खड़ा रहना पड़ेगा। तो यहाँ पर अब मैं इसमें क्रीम डाल रही हूँ। देखिए कंसिस्टेंसी एकदम पतली है, आपको दूर से दिख रहा होगा तो ये देखिए।
तो लगभग आधा डिब्बा हमें ये डालना होगा क्योंकि दो केजी का केक है, थोड़ी सी जमी हुई है तो मैंने डाल दिया है। तो आधा डिब्बा मैंने जो है इसका डाल दिया है और अब इसे वापस से बंद करके मैं फ्रीजर में रखूंगी, तब तक इसको ऑन कर देती हूँ। और तो यहाँ पर stand mixer में ही फ्रेंड्स मैं अपनी क्रीम बीट कर रही हूँ। थोड़ी सी मुझे कम लग रही थी तो मैंने लगभग पूरा ही डब्बा डाल दिया, थोड़ी सी उसमें बची। और यहाँ स्टिफ पीक आने तक देखिए मैंने अपनी क्रीम को बीट कर लिया है। और अब हमारा बोर्ड जो हमने रात में सेट किया था वो भी प्रॉपर सेट हो गया है। मैंने इसे अपने टर्न टेबल पर रखा। और फ्रेंड्स अगर मैं इस तरीके से बनाती ना सीधा तो केक शायद अच्छे से आ नहीं पाता, तो मैंने थोड़ा टेढ़ा रखा है, नीचे थोड़ी सी क्रीम लगाई है और फिर एक लेयर मैंने केक की रख दी है इस तरीके से। और इसमें अच्छा सा टेस्ट देने के लिए मैंने पानी में ही मिक्स फ्रूट का क्रश मिलाया है और ब्रश की मदद से इसको मैं मॉइस्ट कर रही हूँ। और उसके बाद जो क्रीम हमने तैयार की थी उसको मैंने रखा है पाइपिंग बैग में, ताकि आराम से हमारा काम हो जाए, क्रीम एकदम इवनली स्प्रेड हो जाए। और जितनी आपको क्रीम लगानी हो फ्रेंड्स आप इसी लेयर में लगा दीजिए, क्योंकि हमने दो ही लेयर कट की है। और फिर इसे अच्छे से इवनली हम स्प्रेड कर लेंगे। केक वनीला फ्लेवर है फ्रेंड्स, तो मैंने यहाँ पर मिक्स फ्रूट का जो क्रश होता है वो यूज करा है। थोड़ी सी क्रीम कम लग रही थी और लगा दी है, और इसे भी स्प्रेड कर देंगे। और अब इसके ऊपर मैं क्रश डाल रही हूँ। आप जिस भी फ्लेवर का बना रहे हो उसी से रिलेटेड क्रश जरूर डालिएगा, इससे केक में टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और अब जो फ्रेंड्स हमने साइड्स के पीसेस कट करके रखे थे ना, उनसे हम कुछ लंबे लंबे रेक्टेंगल से पीस कट करेंगे। तो यहाँ चाकू की मदद से देखिए, जो जो बड़े टुकड़े हैं ना उन्हीं में से मैं ये पीस निकाल रही हूँ। तो एक तो थोड़ा बड़ा चाहिए और एक थोड़ा छोटा। और घबराइए नहीं फ्रेंड्स, ये पीस आपको आराम से मिल जाएंगे क्योंकि इस हिसाब से हमने अपने केक को काटा है। ये देखिए, और अब इन्हीं की मदद से हम अपने केक में एक शेप देंगे। तो आगे की तरफ थोड़ी सी मैंने क्रीम लगाई है क्योंकि यहाँ पर मैं अपने एक केक के पीस को स्टिक करूंगी। ये देखिए इस तरीके से। फिर जो छोटा वाला पीस हमने एक और कट किया है उसको भी क्रीम की मदद से आगे स्टिक कर देंगे। पहले इसे मॉइस्ट कर लेते हैं और फिर छोटे वाले पीस को भी स्टिक कर देंगे। तो I hope अब आप समझ गए होंगे फ्रेंड्स आज हम कौन सा केक बना रहे हैं। अभी भी किसी को समझ में नहीं आया है तो उसके लिए तो सरप्राइज है, और जिसको समझ आ गया है वो अभी COMMENT करके बताएं कि आज हम कौन सी थीम का केक बना रहे हैं। और यहाँ पर देखिए इस लेयर पर भी मैंने क्रीम लगा दी है। अब यहाँ पर भी फिर से वही, अ, क्रश लगाएंगे। और ये काम ना आप एक साथ भी कर सकते थे, बट मैं उस तरफ क्रश पहले ही डाल गई और ये डाल दिया। यहाँ भी हमने क्रश, और अब इसे भी स्प्रेड कर देंगे। और इसके ऊपर जो हमारी सेकंड लेयर है ठीक वैसे ही लगाएंगे जैसे जैसे हमने केक की कट की है, बड़े पर बड़ी और लंबे वाले पीसेस पर लंबी वाली। ये देखिए, तो काफी आसान काम हो जाता है। और यहाँ पर देखिए बैक साइड वाली जो सरफेस थी ना केक की, वो मैंने ऊपर रखी है, तो ऊपर एकदम प्लेन सरफेस आपको मिलेगा। और अब इसे भी फिर से फाइनली मॉइस्ट करेंगे हल्का सा।
और यहाँ पर अब क्रीम ना फ्रेंड्स मैं थोड़ी सी कलर लगाऊँगी, मतलब थोड़ी सी हल्की सी पीचे शेड चाहिए, तो मैंने ब्राउन लिक्विड कलर डाला है। अच्छे से इसे स्मच कर लेंगे और इस क्रीम को फिर भर लेंगे हम पाइपिंग बैग में। और अब इस क्रीम से हम अपने केक की फाइनल आइसिंग और क्रम कोटिंग वगैरह करेंगे, सो that हमारा केक कहीं से भी दिखे नहीं। तो पाइपिंग बैग से ही मैं देखिए काम कर रही हूँ ताकि शेप मेंटेन रहे, क्रीम कहीं भी एक्स्ट्रा ना लगे और प्रॉपर एक सिमेट्री का केक बने। तो हल्की हल्की पहले क्रीम लगाएँगे क्योंकि पहले हम इसकी क्रम कोटिंग करेंगे और क्रम कोटिंग के बाद हम इसकी फाइनल आइसिंग करेंगे। इस तरीके की शेप्स के केक में ना फ्रेंड्स आइसिंग में थोड़ी दिक्कत आती है, तो आप बहुत ही ध्यान से काम कीजिएगा, क्रम कोटिंग बहुत अच्छे से कीजिएगा ताकि केक कहीं से भी बाद में ना दिखे। तो यहाँ पर देखिए लाइट पीच शेड की क्रीम है और अच्छे से मैंने ऊपर स्प्रेड की है, साइड में भी स्पेचुला से बढ़िया से आपको स्प्रेड करना है। और ये है फ्रेंड्स, अब मैं बता ही देती हूँ आपको स्पेशल guitar theme cake. तो यहाँ पर क्रम कोटिंग देखिए मैंने कर ली है और अब फिर से इसके ऊपर मैं क्रीम लगाऊँगी, इसकी फाइनल आइसिंग करूँगी। और फ्रेंड्स आप यकीन नहीं मानेंगे, ये केक इतना शानदार बन करके रेडी होगा, बिल्कुल ओरिजिनल जैसी गिटार आपको लगेगी। और देखिए राउंड केक टिन से हमने ये गिटार की शेप दे दी है। तो हर तरीके की शेप और मोल्ड की आपको कोई जरूरत नहीं है लाने की, केवल गोल बर्तन से आप बहुत तरीके की शेप्स के केक बना सकते हैं। अभी आगे आने वाली वीडियोस में मैं आपको बहुत नई नई शानदार सी रेसिपी बताने वाली हूँ, क्योंकि मेरे पास बहुत जबरदस्त से केक के ऑर्डर आए हैं। तो नई नई चीजों को सीखने के लिए आप यूँ ही आते रहिए टाइम से, और बिना स्किप किए अगर वीडियो को देखेंगे तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और यहाँ पर देखिए स्क्रैपर से मैं इसकी अच्छे से फिनिशिंग दे रही हूँ। तो लगभग हमारा काम कंप्लीट हो गया है। दस मिनट के लिए आप चाहें तो फ्रेंड्स फ्रिज में रख सकते हैं, बट ये इतना बड़ा है कि मेरे फ्रिज में नहीं आया, तो मैंने ऐसे ही रूम टेम्परेचर पर इसे छोड़ दिया था। जब ये अच्छे से सेट हो गया तो मैंने लिया एक सिलिकॉन का ब्रश और साइड में इस तरीके से मैं यहाँ पर मार्किंग कर दूँगी। बट ये मैंने गलत ही किया फ्रेंड्स काम, क्योंकि मुझे ब्राउन टेक्सचर साइड में देना था, वो बाद में ध्यान आया। तो मैंने क्या किया, लिक्विड ब्राउन कलर लिया है और हल्के हल्के उस पर डॉट्स लगा दिए हैं। और अब मैं इसको ब्रश की मदद से स्मच करूँगी। तो पहले जो काम किया वो फालतू ही किया। इससे क्या होगा ना फ्रेंड्स, एक वुडन इफेक्ट आ जाएगा, जैसे गिटार पर होता है ना, बिल्कुल वैसा वाला टेक्सचर आएगा। और फिनिशिंग में अगर कोई कमी साइड में रह गई होगी तो वो भी हाइड हो जाएगी। तो बड़े केक्स में तो वैसे भी दिक्कत आती है, तो इसीलिए मैंने ये काम किया। अब मैंने लिया है एक पैलेट नाइफ और इस पर एक मार्किंग कर ली है। और इस केक पर स्पेशल टेक्सचर देने के लिए मैंने यहाँ पर कुछ ब्राउन बिस्किट लिए हैं फ्रेंड्स, और इसमें ना मैंने वन टीस्पून कोको पाउडर भी डाला था, बट वो पार्ट मेरा शूट नहीं हो पाया। और अच्छे से इसको मैंने पीस लिया। अब इसको एक छन्नी में डालेंगे और जो हमारा guitar cake का मोटा वाला पार्ट है ना, वहाँ पर इसको छन्नी से इस तरीके से इवनली स्प्रेड करेंगे। तो देखिए ब्राउन कलर बहुत ज्यादा आपको यूज भी नहीं करना पड़ा और गिटार पर एक बहुत ही प्यारा वुडन टेक्सचर भी हमारे आ गया। ये देखिए, तो है ना सुपर डुपर ट्रिक हमारी ये बिस्किट वाली। और जितना भी एक्स्ट्रा नीचे गिर गया है उसको क्लीन कर लेंगे।
अब जो फ्रेंड्स ऊपर हमने मार्क बनाया था ना, उसको दोबारा से मैंने हाईलाइट किया है और जो पीच कलर की क्रीम बनाई थी उसको पाइपिंग बैग में भर के ना उसका एक छोटा सा छेद कट किया है और जो गिटार का आगे वाला पार्ट है उसकी आउटलाइन हम इससे करेंगे। तो जैसे हम केक पे नीचे की साइड पर्ल वाला बॉर्डर बनाते हैं ना, ठीक वैसे ही बनाया मैंने। और अब एक मैंने सर्कल लिया है, कुकी कटर लिया है, आप कोई कटोरी या बाउल ले सकते हैं। और बस इसको केक के ऊपर की तरफ ना प्लेस करके इस तरीके से इसके अंदर का थोड़ा सा मटेरियल हम बाहर निकाल करके एक सर्कल कैविटी बना देंगे। ये देखिए इस तरीके से। और अब इसके नीचे की तरफ टूथपिक की मदद से एक पतली सी लगभग एक इंच की रेक्टेंगल स्ट्रिप का निशान बनाएंगे और फिर इसके अंदर से भी थोड़ा सा पार्ट निकाल देंगे तो हमें एक और कैविटी मिल जाएगी। बेसिकली हम यहाँ गिटार की थोड़ी सी डिटेलिंग कर रहे हैं सो that वो एकदम ओरिजिनल लुक में लगे। अब इसके अंदर फिलिंग करने के लिए मैं ले रही हूँ चॉकलेट, क्योंकि जिनका केक था ना फ्रेंड्स उन्होंने बोला था कि केक तो वनीला फ्लेवर बनाइएगा बट ऊपर से चॉकलेट जरूर लगाइएगा। तो उसके लिए मैंने 100 ग्राम चॉकलेट को ग्रेट किया है, एक बाउल में डाल लिया है और वन फोर्थ कप मैंने इसमें whipped cream डाली है। अच्छे से मिक्स करके 20 सेकंड के लिए मैंने इसे माइक्रोवेव किया है। तो हमारा ये बिल्कुल परफेक्ट गनाश बन जाएगा। इसको हम पाइपिंग बैग में भर लेंगे और जो ये कैविटी हमने बनाई है ना, अच्छे से इसके अंदर हम इस गनाश को फिल करेंगे। तो देखिए अच्छे से भरना है आपको और हमारे केक पर ये ब्लैक पार्ट भी दिखने लगेगा तो वो भी अच्छा लगेगा। तो यहाँ पूरे में गनाश मैंने फिल कर दिया है, ये देखिए। और जो ऊपर हमने बॉर्डर बनाया था ना, वहां पर भी फ्रेंड्स सेंटर में हम इस गनाश को भर देंगे। तो बहुत ही ध्यान से काम कीजिएगा, गनाश थोड़ा सा थिक हो जाए तभी डालिएगा, अदरवाइज वो कहीं केक से नीचे ड्रिप के फॉर्म में ना आने लगे। तो थोड़ा सा ही गनाश बचा था मेरा, मैंने पूरा इसमें डाल दिया है, ये देखिए। तो देखिए अभी से ही कितनी प्यारी गिटार लगने लगी है। अभी तो इस पर और भी डिटेलिंग करेंगे। तो जितना गनाश मेरा बचा था ना फ्रेंड्स, मैंने उस सारे को एक बाउल में निकाल लिया, प्लस जो मेरी क्रीम बच रही थी पीच शेड वाली वो भी डाल दी है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे तो हमारे पास एक डार्क कलर की चॉकलेटी फ्रॉस्टिंग बन जाएगी। ये देखिए, इसको एक पाइपिंग बैग में भर लेंगे और स्टार नोजल लगा लेंगे। अब इसकी मदद से फ्रेंड्स हम केक के चारों तरफ एक बॉर्डर बनाने वाले हैं, बट जो हमने बिस्किट का टेक्सचर बनाया ना ऊपर फ्रेंड्स, उससे हमें बॉर्डर बनाने में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है। तो मैंने एक हल्के से, अ, पैलेट नाइफ से ना थोड़ा-थोड़ा पार्ट वहां से हटा दिया है, एक गड्ढा सा बना दिया है। और अब इस फ्रॉस्टिंग से हम आगे पीछे करते हुए ये बॉर्डर बनाएंगे। ये चॉकलेट की फ्रॉस्टिंग है ना फ्रेंड्स, तो दिक्कत देती है बार-बार उठाने में, तो आप ऐसा कोई बॉर्डर चुनिएगा जो कंटिन्यूएशन में बन जाए। तो ये वाला बॉर्डर सबसे ज्यादा बेस्ट है, तो मैंने बना लिया है, बिल्कुल गनाश बचा नहीं है। तो आगे की तरफ मैंने चार डॉट्स भी इससे लगाए हैं ताकि हम थोड़ी सी गिटार की डिटेलिंग कर सकें। अब मैंने लिए सिंपल व्हाइट कलर की क्रीम, पाइपिंग बैग में फ्रेंड्स मैंने लगाया छोटे छेद का नोजल, क्योंकि मुझे एकदम स्ट्रेट लाइन बनानी है। तो यहाँ पर लगभग चार से पांच लाइन हम यहाँ बना देंगे। और ये जो हमने ब्लैक पार्ट बनाया था ना रेक्टेंगल चॉकलेट डाल करके, वहां पर पहले डॉट्स बना देंगे चार, और फिर यहाँ पर भी थोड़ी सी एक पतली सी स्ट्रिप बना देंगे, क्योंकि यहाँ से हम थोड़ी सी अपनी गिटार को एक डिटेलिंग देंगे।
तो अब जो हमने नॉब्स ऊपर बनाए थे ना, वहाँ से पतली पतली लाइंस हम बनाएँगे उस रेक्टेंगल पार्ट तक, जो कि हमारे गिटार की स्ट्रिंग्स बनेंगी। जिस तरीके की गिटार होती है फ्रेंड्स, उसी की थोड़ी बहुत मैं शेप और डिज़ाइन बना रही हूँ। ये देखिए, यहाँ पर आपको लाइंस एकदम सीधी बनानी है फ्रेंड्स। मेरी तो दो तीन बार बिगड़ी, बट कैसे तैसे मैंने मैनेज किया। और चार से पाँच आपको ये स्ट्रिंग्स बनानी है। और जहाँ पर ये स्ट्रिंग्स अटैच हुई है ना, वहाँ पर मैं ये सिल्वर बॉल्स लगा ली हूँ, सो that वो एक बटन या नॉब की फॉर्म में लगने लगेंगे। ये देखिए, अब जो नीचे थोड़ा बहुत बिस्किट का चूरा गिर गया ना, उसको क्लीन मैंने कर लिया है। और फिर से जो चॉकलेट फ्रॉस्टिंग थोड़ी बची थी ना, उसमें मैंने क्रीम और मिक्स करी और थोड़ा सा कोको पाउडर डाल दिया, क्योंकि मुझे नीचे भी बॉर्डर बनाना था और वो थोड़ा हल्के कलर का ही बनाना था। तो ये फ्रॉस्टिंग हमारी बिल्कुल परफेक्ट बनी है। और सेम उसी नोजल से अब पूरे केक के चारों तरफ हम ये बॉर्डर बना देंगे। ये देखिए, तो हमारा केक फाइनली फ्रेंड्स रेडी हो गया है और आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर और एकदम ओरिजिनल guitar cake की फॉर्म में ये लग रहा है। और फ्रेंड्स, जिस दिन मैंने ये केक बनाया था ना, उस दिन थोड़ा सा डेट में कंफ्यूजन हो गया था, तो मैंने एक दिन पहले ही इस केक को बना दिया। बट ये केक इतना बड़ा था कि मैं फ्रिज में भी नहीं रख सकती, तो मैंने इसे अपने रूम टेम्परेचर पर टेबल पर रख करके जो इसका box था ना कार्टून, उसी में इसको बंद करके रखा था। पूरी रात ये ऐसे ही रहा और इसमें कुछ भी कोई भी गड़बड़ नहीं हुई, क्योंकि अभी सर्दियां चल रही हैं और मैं जो केक बनाती हूँ उसे आराम से आप फ्रेंड्स तीन से चार दिन तक रख सकते हैं। तो इस तरीके से फ्रेंड्स केक बनाने के बाद मैंने सोचा जो केक के पीसेस बचे हैं वो वेस्ट नहीं जाने देने चाहिए और अपनी तरफ से अपने subscriber को कुछ मुझे देना भी चाहिए। मैंने पिछली बार भी दिया था, तो मैंने केक के पीसेस को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया और ये जो यूज एंड थ्रो वाले प्लास्टिक के जार्स आते हैं उनमें मैंने एक एक लेयर इसकी डाली, थोड़ा-थोड़ा मिक्स फ्रूट का क्रश डाला। उसके बाद फिर से मैंने इसके ऊपर थोड़ी सी फ्रॉस्टिंग लगाई चॉकलेट वाली, फिर से केक डाला और इस तरीके से लास्ट में मैंने ये रोजेट डिजाइन बना करके इसके ऊपर चॉकलेट्स लगा करके इसको डेकोरेट किया। तो अभी तो मैंने फटाफट से आपको ये जार केक्स बनाना सिखा दिया है। डिटेल रेसिपी के लिए आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कीजिएगा। और इसको लगाने के बाद ना मैंने क्लिंग रैप से इसको अच्छे से कवर कर दिया, क्योंकि ये थोड़े दूर जाने थे। और इस तरीके से फ्रेंड्स नेक्स्ट डे जब केक ऑर्डर था उस दिन मैंने फिर न्यूट्रल जेल में थोड़ा सा ब्राउन कलर डाल करके इस पर हैप्पी बर्थडे और बच्चे का नाम लिखा, थोड़े से म्यूजिकल साइंस बना दिए, एक टैग भी लगाया हैप्पी बर्थडे का। और अब वो टाइम आ गया फ्रेंड्स जब मुझे केक डिलीवर करना है। तो देखिए केक काफ़ी बड़ा था तो नॉर्मल बॉक्सेस में नहीं आ रहा था, तो मैंने कार्टून से ये देखिए इसकी पैकिंग की है और इसमें मेरी हस्बैंड ने भी काफ़ी मदद की। ये देखिए अच्छे से ये सिक्योर हो गया और फिर हमने इसके ऊपर इस तरीके से टाई कर दिया, क्योंकि हम तो कार से जा रहे हैं फ्रेंड्स, वो दूर से आ रहे हैं तो होल्ड करने में आसानी हो। और जिस दिन फ्रेंड्स ये केक देना था ना, उस दिन एक केक का ऑर्डर था, तो उसे भी मैंने पैक कर दिया और इसकी डिटेल रेसिपी अभी आगे आने वाली वीडियोस में आपको मिलेगी। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स मैंने न्यूज़पेपर से भी इसे कवर कर लिया और अब फ़ोन मैंने अपनी बेटी को दे रखा है, क्योंकि ये काफ़ी वजन में हो गया है, बॉक्स का भी वेट है, ऊपर जार्स भी हैं और केक भी ऑलमोस्ट दो के जी से हल्का ऊपर ही हो गया है। और अब मैं हस्बैंड के मैं केक को लेकर जा रही हूँ और जस्ट थोड़ा दूर चलते ही हम वहाँ पहुँच गए। ये
देखिए यहाँ वो अपने हस्बैंड और बेटी के साथ आई हुई हैं।
ये भांजे का बर्थडे है और इन्होंने बनवाया है हमसे केक।
और ये इनकी बेटी कितने साल की है?
ये अभी इसका वन ईयर होने वाला है जनवरी में।
ओके अच्छा इसका भी बर्थडे आ रहा है। हाँ इसका तो कैसा केक बनेगा?
इसका बारबी डॉल बनाएँगे।
कार्टून वाला बारबी डॉल बनाएँगे। ओके चलिए।
ठीक है।
तो देखिए फ्रेंड्स, अपने subscriber को इस केक को देख करके मुझे कितनी खुशी हो रही है, बहुत अच्छा लगता है। और मेरा मन तो करता है कि मैं आप सभी को अपना केक बना करके टेस्ट करवाऊं, काश ये पॉसिबल हो पाता। और इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, subscriber को आज subscriber है भाई कुछ तो आ, हमारी तरफ से उनकी तरफ बनता है। और यहाँ पर देखिए ये अभी जाने वाला है। तो, तो ये था फ्रेंड्स आज का केक, हमारा guitar cake. आई होप आप सभी को पसंद आया होगा। तो इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा। और इसी तरीके की और नई नई इंटरेस्टिंग रेसिपीज़, केक की डेकोरेशन देखने के लिए Taramadhu ki Rasoi को विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.